हेलो फैंस मैंने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर दबाईए जिससे नए वीडियो का लोटिपिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे हेलो फैंस मैं आज आपको बताऊंगा कि वैल्डिंग का कारे करते समय इलक्टोड रोड प्लेट की सतय पर बार-बार क्यों चिपकती है जिसे हम चुड़ाने की कोशिस करते हैं जटके देखे और इलक्टोड कई बार मूड जाता है तो आज इसी टोपिक पर मैं आपको समझाऊंगा जोब की सतय पर इलक्टोड क्यों चिपकता है इसके क्या कारण है और इलक्टोड को चुड़ाया कैसे जाए इसके लिए पहला कारण इलक्टोड का घीला होना घीला इलक्टोड या नम्मी वाला इलक्टोड परियोग करने के कारण उसमें नम्मी पानी की कुछ मातरा पाई जाती है जिसके कारण इलक्टोड वेल्डिंग का कारे करते समय प्लेट की सतय पर चिपकता है दूसरा पोइंट है वेल्डिंग करने तु करेंट की मात्रा का कम प्रयोक करना वेल्डिंग का कायरे करते समय आप अगर कम करेंट एमपेर वोल्टेज का प्रयोक करोगी तो इलोक तोड टोड पलेड की सतिया पर बार बार इस तरह से चिपक जाहेगी तीसरा पॉइंट है वेल्डिंग करने से पूरू इलक्टोड का कौन एंगल नहीं बनना वेल्डिंग करने के लिए हमेसा 75 डिगरी 55 डिगरी का एंगल होना जरूरी है अगर आपका वेल्डिंग करते समय इलक्टोड का कौन 55 डिगरी नहीं होगा या इससे कम या इससे ज़्यादा होगा तो इलक्टोड रोड प्लेट की सतय पर इस परकार से चिपक जाएगी चोता पॉइंट है जो वो इलक्टोड की धातू तत्वों में अंतर अगर आपने वेल्डिंग करने के लिए जो धातू काम में ले रहा हो उसके तत्वों अलग है और वेल्डिंग इलक्टोड अलग तत्वों का प्रयुक्या जा रहा है तो इलक्टोड प्लेट की सतय पर चिपकेगी पाच्वा पॉइंट है वेल्डिंग में अनभव की कमी होना वेल्डिंग का कारे करते समय अगर वेल्डिंग ओपरेटर अपने कारे को सलता में दक्सता पूर्ण नहीं होगा अनभव की कमी होगी जिसके कारण भी वेल्डिंग करते समय लक्टोड चिपक सकता है इस परका इलक्टोड बार बार चिपक जाता है जिसे छुड़ाने के लिए चटके दिये जाते हैं तो welder को हमेशा अपने कारे को सही समय पर पूर्ण करना चाहिए ना कि उसे जल्दी से जल्दी और कम समय में फूरा करने की कोशिस करने चाहिए इस परकार साथवा पोईंट है welding machine से समान current power उपलब नहीं होना कई बार welding machine में welding दोस होने के कारण welding machine समान रूप से current voltage ampere वगरा समान रूप से नहीं उपलब कराता है जिसके कारण भी electrode plate की सतय पर बार बार चिपक जाता है इस परकार जोप की सतय या plate की सतय पर welding पर किरिया करते समय electrode की tip plate की सतय पर बार बार चिपक जाती है जिसके कारण मैंने आपको एक से लेकर साथ तक point बता है अब electrode चिपकने के बाद में electrode को छुड़ाया के से जाए plate की सतय से इसके लिए आपको electrode older का हत्ता दबा कर electrode को छोड़ देना है जिससे की electrode ठंडी होने पर चिपिंग एमर की सायता से electrode को ठोक कर हटाया जा सकता है electrode चिपकने पर आप हाथ से पकरने की कोशिस नहीं करें इससे आपको हाथ से जलने का नुक्सान भी हो सकता है